तुन्य आखाश, नीचे धर्ती उपर आखाश, इसलिए प्रयाग राज की स्थिल्ट सबसे स्वस्त और विरक्षा है, को मैंना के लिए। शिष्टम देख सकते हैं, नियम आपको ये पता लग सकता है कि भारत बर्ष में कितने कैसी कैसी सुप्रदा हैं, कैसी कैसी तपश्या है, कैसी कैसी मानिता है दर्म के नाम पर कितनी कितनी बकवास है इसका भी पता लग जाएगा कितनी उर्जने हैं और यहाँ पर देखो हो रहा है तो उसके पास एक चोटा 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 बनाए और उसमें कहते हैं बहुत से लोग ढोल बचाते हैं अब पता नहीं उस्षी जी को खुश करने के लिए हो गया ऐसे और जगा जगा पता नहीं कितना कहा कहा क्या क्या है तो सत्य, ब्रह्म, विश्वास, बिवेक सब की बाते यहां अजायब घर है पूरा कुम वेला अजायब घर है सब चीज देखो, सुनो, समझो, विचारो अपना काम करना है, कल्यान का काम यह खास बात है हम लोग तमाशा देखने नहीं आये आत्म कल्यान के लिए, बल लेने के लिए आये है आत्मा बंदनों से निवर्त हो ऐसा काम हमें करना चाहिए आज जो बड़ा महत्पूर लगता है कल वो कुछ भी नहीं रह जाता है एक महिना, डिड़ महिना के पूर्व यहां जमीन के लिए मारा मारी मची थी अवाज सब जमीन छोड़ करके भागने के तैयार है सरकार अपने तरफ से सुन्दर विवस्था करके हाथ जोड़ करके रोक है और दस बीस जार रूपे पूजा वी चड़ावे की महराज रुको तो कोई रुकने वाला नहीं सब भाग रहे है यह सुन्सार है बिवा के दिन पद्पदनी का जवा कर्शन है कितना अदुद है बिवा के बाद भी कुछ दिनों तक लेकिन आगे चल करके जो भी कर्शन होता है वो भी लोगों कोन वो है जो इस्त्री और पुरुस एक दूसरे को सुरक के रूप में पहले देखते है कुछ दिन में नरग के रूप में देखने लगते है लडाई, जगड़ा, कला और तलाद, पता नहीं क्या क्या होने लगता है ये संसार नीरस है यहां रस नहीं है रस हामें लगता है, रस है नहीं विवेक साधना द्वारा जब पूरा नीरस लगेगा तब हमारे आत्म का उतार होगा हमने अपने मन को चारो तरब फसा रखा राप करके रस मान कर इसलिए हम उल्चे हैं जब दीरे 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 ये बोध हो जाएगा कि सब नीरस है तब मन चुट जाएगा खुला हो जाएगा, निर्मल हो जाएगा और ये एक समय में ऐसा विश्वास नहीं होता है कि ये नीरस है दुनिया का सबसे बड़ा भोग, काम भोग मानते है और सबसे ज़्यादा उल्चन का कारण हो है और भोववंधन का कारण है मलिंता, चीरता, तृष्णा रोग, व्यादी, सब प्रकार की पीड़ा छोटे-छोटे सुख जो माने, बड़ा सुख तो दुख ही देता है तो छोटा सुख क्या सुख देगा अपने मन को फसा करके हम दुनिया में उलच जाते है साधक हुआ है जो दुनिया में अपने मन को न फसावे निरले फू करके रहे साउधानी से रहे इस राय खाना है हम काते और सुनते हैं अनुभो में आना चाहिए अनुभो में तब आएगा जब इसमर चिंदन मनन होगा गाराई से हम गाराई से चिंदन मनन नहीं करते हैं इसलिए अनुभो नहीं होता आउपचारिक ता मात्र रहती है जो चिंदन मनन करते हैं उनको अनुभो होता है आउपचारिक कहना आउपचारिक सुनना न रहे अनुभो होने लगे तब साधना फलित होती है मोह का विकार अपना मान करके होता है अपना माने बिना दुनिया का काम हो नहीं सकता है मोह त्यागने में ये जटिलता है एक प्राट इंसान खरीदता है मकान बनाता है और उसमें सामग्री लाके रखता है परिवार रखता है और जीवन गुजर करता है उसको कैसे अपना न माने प्राट मकान परिवार दान को अपना मानना पड़ता है अपना माने बिना उसकी दुरुस्ती नहीं हो सकती सफाई, सच्छता, रगाई, पुताई नहीं हो सकती बिना अपना माने काम कैसे चलेगा लेकिन अपना मान करके हम फस्ते हैं तो क्या करना चाहिए अपना मानने की मर्यादा हम समझे कितना अपना मानना चाहिए हम मर्यादा नहीं समझते हैं अपना मानने को बे मर्यादा अपना मानते हैं जैसे खाने में मर्यादा नहीं समझते हैं स्वाद बस जदा खाते हैं और पेट खराब करते हैं ऐसे हम ज़्यादा मान करके पीडित होते हैं बड़ी सावधानी से मानना चाहिए अपना दूरी बनाय रखना चाहिए आग से हम भोजन पकाते हैं और आग से अपनी दूरी बनाय रखते हैं कुएं से पानी भरते हैं और कुएं से अपनी दूरी बनाय रखते हैं गर न पड़ें सावधान रहते हैं बोजन करने बैठे हैं बोजन करें लेकिन उसे अपनी दूरी भी बनाय रखते हैं ज़्यादा न कर ले अपना ब्यवार के लिए माने हैं लेकिन दूरी बनाय रखते हैं अपना अंदता है नहीं सद्गुर्प की ये साखी बहुत प्रशद्द है है कौ तो है नहीं नहीं कहा ना जाए हाना ही के वीज में साहिव राज समाए शरीर परिवार धन दवलत मट मंदिल जहां तक इंद्री गोचर मन गोचर द्रश्य है उनको कैसे कहूं की मेरा है मेरी बावे दादे कहते थे और उनका कुछ नहीं रहा तो कैसे कहूं की मेरा है साहिव कहते हैं नहीं कहा ना जाए नहीं कहते भी नहीं बनेगा किसी से कोई पुछे तुमारा गर कहा है वो कहा हमारा गर हार गर है आपना घर मानना पड़ेगा अपना घर अपनी पतनी अपने बच्चे अपनी संपत्ति सादू को भी अपना मठ मानना पड़ता है तो वहाँ का वो प्रवंद करते हैं इसलिए नहीं काते नहीं बनता है तब क्या करना चाहिए साहिब काते है नाहीं के बीच में साहिब राज समाए विवेगवान है और नाहीं के बीच में रहता है है भी नहीं भी है थोड़े समय के लिए नहीं है अनंत काल के लिए मेरा सरीर है कब तक के लिए है थोड़े समय के लिए और जब छुट जाएगा तो अनन्त काल के लिए नहीं रहेगा जितना परचित है और परचे के गर्थ में सबका डूबना पका जब से हम जनम लिये होस में आये हैं तब से हम परचे कर रहे हैं और परचे बूलता जाता है मुझसे तो कितने भगत कहते हैं साइब मुझे पहचाने आग वो दस बरस के पहले मैं आपको मिला था अब यह सनक के सिवा और क्या है दस बरस के पहले आप मिले थे कहीं भी भड़का में हावाशा करते हैं आज मैं आपको पहचान लो कैसे पहचान लिया जाए जो मिलता जुलता रहता उसको पहचाना जाता है दस बरस के पहले आप मिले थे आवाज मिल ले हैं हर पहचान खुती जाती है आवाज कल में हमारी सारी पहचाने सदा के लिए समाप्त हो जाएंगे सारा परचित अपरचित के गर्थ में डूब जाएगा और अद्रिश्य दिशा में चल देंगे इस बात की याद करने की आवशकता है अचानक यह होगा बिलकुल जटपट हुचकी आई काली बदरिया मुपर छाई गरब तो रहता है कि अभी तो हाई सब को अंकार है अभी तो हाई नब्वे वरस का बूड़ा भी सोचता अभी तो हाई इसलिए कितने गुरु और महांत अपने आस्त्रम को संस्था रूप नहीं देते हैं सोचते हैं अभी तो मैं होगी अचानक मर जाते हैं बच्चेले लड़ते हैं यह महाब्रम है सम मरे तो मरे हम मरे यह थोड़े एक आत्मी तो कहता था मैं मरने कलपने नहीं करता हूँ क्यों मरूगे मरने लगा हूँ उठकर के बैठ जाओंगे तो उसको लकवा हो गया जवानी ही में अब इस तर पर पड़ गया अब पर ऐसा सुष्ट हुआ कि वही लागे वह एक साल में मर गया तो लोग कहें कि अब कैसे उससे पूछा जाए तुम कैसे मर गए पूछने एक सादन भी नहीं लागे ते मिध्या अंकार कि सम मरे तो मरे हम नहीं मरें रोज रोज प्राणी हम लोग को जाते हैं लेकिन जो भचे हैं वो यही चाहते हैं कि हम यहीं रहें इससे बड़ा आस्चर्ज क्या होगा मृत निश्चित है सब के पीछे और मृत को सुईकारने वाला निर्भय हो जाता है मृत को आदर दो मृत का अस्वन करो मृत तो असुव नाई हैं असुव तो कामक्रोध लोब मो मनो विकार है लोग जनम को और विवा को शुब मानते हैं और मृत को अशुब लेकिन लोग कावत कहते हैं कि सो बरात में जाओ तो नरख होगा और सो अंतेष्ट में जाओ तो सुरग होगा बरात में बूरे भी चिबिल्ले हो जाते हैं और असलील बात करते हैं और किसी की अंतेष्ट संसकार में जवान भी गंभीर हो जाते हैं और कहते हैं यह कुछ रखा नहीं संसार में, धोखा है जिसमें हमारी आखे खुलती हैं उसको हम हसुब मानते हैं मृत्त, किसी की मृत्त होती है तो थोड़े समय के लिए मन में वैराग गया जाता है सामान विक्त के मन में भी विवास आदी बरात वरात में दो और रागरंग बढ़ता है तो विवास सुब है कि मृत्त सुब है जिससे मन का बंदन छुटे वो सुब है लेकिन लोग कहते जनम सुब है, विवास सुब है, मृत्त सुब नहीं है जबके मित्व जीवन के अंतिम रेजर्ड का दिन है साल भर की पढ़ाई के बाद परिच्छा देने के बाद परिच्छा फल का दिन छात बड़ी बेतावी से उसके लिए परिच्छा करता है कि कब परिच्छा फल आएगा मिर्ट का दिन परिच्छा फल का दिन है उस दिन पूरा रेजर्ड सामने आने वाला है बैलेंसेट सब सामने आने वाला है इसलिए उसकी तैयारी पहले से करना चाहिए दोखे में राने से काम नहीं बनेगा यहां की अस्थूल चीजे काम न देगी सब जहां का तहां रा जाएंगे जो करम कमाई के संसकार है वोई साथ चलेंगे आदमी जीवन में क्या पाया इसका मुल्य नहीं है संसकार उसके कैसे इसका मुल्य पवित्र संसकार पवित्र संसकारों का समच्चे फूल की सहिया गंदे संसकारों का समुच्च है काटे की शईया है साधक और संद के पास क्या होता है फूल की शईया निर्मल मन, निर्भय मन यही जीवन की उजाई है कंकर पत्थर बटोरने वाले जीवन भर उसके पीछे पड़े राते हैं अवंत में हतास हो करके संसार से जाते हैं घरप्त बहुत रहता है लोग की कूपलब्दियों का अहंकार अविवेक बस बहुत होता है लेकिन उसकी पूल पट्टी अंत में खुलती है जिन जिन प्राणी पदार्थों परिस्तितियों में हमारा मन उलचता है वो सब धोके की टट्टी है अपने जीवन से ही आदमी बहुत सीख सकता है आज से पचीस बरस पूर हुए जिन बस्तों में हम रागवान हो रहे थे वे बस्तों आज नहीं है दस बरस पूर पाँच बरस पूर हुए कल जिसमें हम मोह करते थे वो चला गया मेरे पास नहीं है क्या मतलब वो मोह करते है चेहरा जो अपने शरीर में ही चिपका है हर्चण बदलता है किसी बेक्ति का चित्र हर बरस लिया जाए तो सुरू से आखीर चित्र को एक जगा रखा जाए लगे गए दूसरे दूसरे का सबसे निकट माना गया शरीर चण चण बदलता जिनमें हम रागवान होते हैं वो इस्तर नहीं इसने सद्गुर कहते हैं कि है और नहीं कैसे कह है आए भी नहीं भी जब तक विवार है तब तक है लेकिन विवार कब तक है दे के सारा विवार गाय पर नहीं हो जाता है जो चीज आज कल में नहीं हो जाने वाली है उसमें अपने मन को बादना गोर अविवेक है शरीर में हम बैटे हैं इसलिए संसार का भास होता है संसार अभी फुट जाए है संसार का भास मिट जाएगा संसार का हमें पता नहीं लेगे कहां गया और सरीर के फुटने में कोई देरी नहीं बानी के बुलहुला, बना और पुटक आयसे जब कभी फुट सकता है इसलिए जागर्थोने की आवस्षक्ता है साधक जो सैन्यत नहीं हो पाता, चित शान्द नहीं हो पाता खास कारण है मौ मौ छोड़ नहीं पाता, ममता छोड़ नहीं पाता और मौ ममता छोड़ने में ये कठना ये कि बिना मौ ममता के काम नहीं चलता है ऐसा मान लेते हैं मौ ममता के बिना बढ़िया काम चलेगा थोड़ी हलकी सी ममता बेवार में रखना है बस जरासी जिससे कार्ज संपादी तो हो जाए उतनी ही ममता रखने है हम सीट पर वैठते हैं ट्रेन में और हमारा रेजरवेशन होता है और मानौ में बाम्बे जाना है बाम्बे तक हम समझते हैं मेरी सीट जैसे वहां उतरे समझ लेते हैं मेरी सीट नहीं ऐसे जहां हम बैठे हैं ये थोड़े समय के लिए सीट है किदरे लोग तो वहां भी ट्रेन में भी मारमारी कर लेते हैं कुछ घंटे के सफर को ले करके मारमारी कर लेते हैं ये दुर्भाग पूर्ण बेवार दिन रात मुसाफिर जात चला रात दिन मुसाफिर जा रहे हैं यहां कोई टिकने वाला नहीं इसलिए बड़ी हलकी ममता विवार के लिए रखना और उसका भी द्रश्टा वने रहना वो इस्तर नहीं है सब समय जाकते रो सद्गुर्ण ने कहा संतो जागत नीद न कीजे काल न खाए कल्प नहीं ब्यापे दे जरा नहीं चीजे ऐ संतो जाकते रो नीद न करो तुम्हे काल नहीं खा सकता है कल्प नहीं ब्याप सकता है तुमारे स्रोग को जीनता नश्ट नहीं कर सकती जो असकद्धों से जुड़ा है वो छिड़ होता है यह अखंड है उसका विनाश नहीं जाकते रो नीद न करो नीद कार्थ मो ज्यानी अज्यानी की परिभाषा अध्यात्मिक छेत्र में निर्मोही मोही लवकिक भाषा में ज्यानी उसे कहते है जो जानकार हो किसी विशे में अज्यानी उसे कहते है जो न जानता हो इस दिश्टी से दुनिया में कोई सर्वता ज्यानी सर्वता अज्यानी नहीं है बहुत बड़ा इंजीनियर भी साइकल का पंचर बनाना नहीं जानता है उसके लिए अज्यानी है और साइकल का पंचर बनाने वाला पंचर का ज्यानी तो आई है तो दुनिया में सब अज्यानी और सब ज्यानी है किन्त वाध्यात्मिक भाषा में अज्ञानी कारत है मोही ज्ञानी कारत है निर्मोही बहुत प्रवचन कर लेते हों बहुत किताब लिख लेते हों बहुत बड़ी गुरु भी हो गए हो लेकिन अगर मोह गरस्त है तो अज्ञानी है उमों जैसे घरदुवार का होता है, इसरी बच्चो का यह से अमट मंदिर का हो गया इससेश्यो का हो गया, मान प्रतिष्ठा का हो गया, पद का हो गया पदों की तिशना तो साधों में भाझार बढ़ गई पहले भी थी, लेकिन इधर 50 वर्सों में इतनी बढ़ी है है बिना उपादिके तो जीना मुस्किल है इस सारा मौ खल्यान का विरोधी है मौ जितना चिर होगा आत्मा उतना निर्मन होगा हमारी साधना मौ को तोड़ने के लिए होनी चाहिए जिनके लिए आपकी जिम्मेदारी है उनकी सेवा करें मौ करके आप रागदोईस करते हैं जगड़ा करते हैं मौ नपर तो रागदोईस नहीं करेंगे शुद वर्ताव करेंगे मौ रहित व्यवहार निर्मन होता है मौ युक्त व्यवहार दूसित होता है तो बात ये आती है कि मौ छोड़ना चाहिए और ममता के बिना काम नहीं चलता ममता में मौ स्वभावी थे लेकिन उसके लिए निविदन किया गया कि मेरे मन में ब्यवाद के लिए हलकी हलकी ममता हो ज़्यादा नहीं ये पहले समझ ले थोड़ी दिन रहना और उसके लिए कोई पता नहीं है कि कव तक एक नदीद में एक तरफ से नावका चलती है और दूसरे तरफ लगने के तरफ चलती है हम देखते हैं कि इस तरफ से इतनी दूरी चली गई कि इतना दिन हो गया जनम लिए इस शरीर के लेकिन मृत कब होगी यह पता नहीं परन्त इतना पक्का है कि मृत निश्चित है और बस ऐसे आते आते आजाएगी लेकिन साधना न होने से उधाणा नहीं बनती है संसार की नसुरता मृत के मुख में शरीर का जाना सारे परिचतों का विस्मिर्थ हो जाना यहां कमाना हुआ सब कुछ का विले हो जाना यह सारी बाते बिलकुल यथार था लेकिन आजसी त्रिष्ट क्यों नहीं बनती क्योंकि साधना नहीं की जाती है अकेले में बैटो, गरंत पड़ो, ज्यान बैराग भक्ती के चिंतन करो, ध्यान करो, तब मन बनेगा कभी सुन लिए, हरोज मन चिंतन नहीं साधन संपन संतों के पास कभी भी जाके दो चार दिन नहीं निवास की साधना के विशय में युक्त प्रियुक्त नहीं सीखी रोज साधना में नहीं बैटते हैं उदर चिंदर मनन नहीं करते हैं तो उदशा कैसे आएगे बारं बार सोचने से उदशा आती है इसलिए सब कुछ आईए गिरस्त को विरक्त को इस्त्री को पुर्श को समय निकाल करके रोज अकेले में बैठा कर एक गंड़ा दो गंड़ा जितना सम्भू है मैंने एक फार्मुला बनाया है उकाह करता हूं कि जवान लोगों को एक घंटा चोविस घंटे निकालना चाहिए और चालीस के उपर वालों को दो घंटे और पचास के उपर वालों को तीन घंटे और साट के उपर वालों को कम से कम चार घंडे और ज़्यादा निकाल सके और ठीक है अकेले में बैटो और देन करो, चिंतन करो, ध्यान करो चिंतन का अर्थे वास्तविक्ता का विवेक करना जो जैसे वैसे समझना सरी नस्वर है, संसार नस्वर है कुछ मेरे हाथ में नहीं है, मैं शुद्ध भुद्ध निर्वलूं इन वास्तविक्ताओं पर विचार करना चिंतन है ध्यान का अर्थे चित का निक्र करना सत्संग, स्वाध्या, चिंतन, ध्यान, ये सब होता रहेगा तो धाना हमारी एकरस बनती जाएगी इसके मूल में सेवा है उतो कभी नहीं बोलना चाहिए सेवा जड़ है सेवा नहीं होगी तो चित शुद्ध ही नहीं होगा पिर और कोई साथना नहीं बनेगी इसलिए सेवा की जरूरत है सेवा तन से, बन से, बचन से, धन से आर्परकार की सेवा होती है इसलिए सेवा सब को सेवा करना चाहिए साद ग्रस्त सब को सेवख होना चाहिए विवेकवान गुरु भी अपने को सेवख मानता समाज का स्वामी नहीं मानता सेवा के बिना किसी का चित्त शुद्ध नहीं होगा इसलिए शरीर से आलसी न रो घर में रहो, परिश्रमी रहो, संतों के पास जाओ वहाँ भी सेवा करो और फिद्धन दौलत से भी सेवा करो दूसरे की सेवा के तीन अस्थान है पवित्रात्मा और असमर्थ लोग और लोग मंगल कारी कार्ज पवित्रात्मा को हम जो कुछ देते हैं, उनकी सेवा करते हैं उनसे हमें बहुत मिलता है बोध ग्यान आप जो देते हैं, बहुत ही बस्तों देते हैं पवित्रात्माओं की सेवा दूसरा असमर्थों की सेवा जो असहाय है जो बन सके सेवा और सारजनिक लोग मंगल का काम आस्पिटल बन रहा है, स्कूल बन रहा है, पुलिया बन रही है गाउं से निकासी का पानी भर जाता है और मनुस पसू जाते हैं बर्शा में बड़ी परिशानी होती है, सब मिलकर के बना दिये पुलिया बन रहा है, सब का हित है संत अस्रम बन रहा है लोक मंगल कारी संस्थान बन रहे हैं तो ऐसे सारजनिक लोक मंगल कारी कारजो में धन देना तीन जगए सेवा की जगए है दिया हुआ लोटता है ये प्रगर्द का विधान है कभी साहिम ने का रे तु बसंत जाचक भया हर्ष दिया द्रुमपाद ताते नो पलो भया दिया दूर नहीं जाच वसंत रुत ने जाचना की बन राज से कि बन राज आप अपने पत्ते मुझे दे दीजिए तो हर्षित हो करके बन राज ने सारे पत्ते पीले करके जाड़ दी ताते नो पलो भया इसलिए नए नए पलो पेडों में आ गए दिया दूर नहीं जाथ जो दिया जाता हो दूर नहीं जाता और स्वस्थ हो करके लोटता है इसलिए रिष्ट न कहा तैत्री उपनिशत के रिष्ट ने स्रध्णय देया अस्र देया देया靠ो शरद्द्द्द से दण करो व्योज देंच दान करो और मैं पढ़र कन करो나 जरा उन्हों मित वीमाइना व्यम्हा प्रताodore व्या भीम्हें घेया अन्हों वतला रही डिर्द्द देर था गाया घे ए Karma कि कहाने कितना सुन्दर तरीका है सर्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् सर्दा से दोगे देरे सर्दा हो जाए हरिया देयम लज्जा से दो लोग दान धर्म करते तुम कंजूस बने बैटे लोग क्या काएंगे लज्जा तो करो हरिया देयम लज्जा से दो स्रिया देयम स्री नाम धन धन की मर्यादा से दो कोई बहुत दनी जदा दान करता, तुम गरीब हो, थोड़ा करो, नहीं करो कोई गरीब है कम देता, तुम धनी हो, जदा करो स्रिया देयम, लिया देयम, भीया देयम, भैसे दान करो तुम दान दर्म नहीं करोगे, तुमारा भरुष कितना खराब होगा और संबिदादेयम संबिदाकार्थ इकरार करना अगर देने कहे हो तो जरूर दो मुकर न जओ इच्छा डंग कितना बढ़ियां कितना आकर्शक है स्रद्यादेयम, स्रद्यादेयम स्रियादेयम, भियादेयम हिरियादेयम, संबिदादेयम तो सेवा तो मूल है सेवा से चित शुद्ध होगा और चित शुद्ध होने पर संतों की वाणी असर करेगे अध्यन मनन बढ़ेगा चिंतन बढ़ेगा ध्यान बढ़ेगा तो ग्यान एकरस होगा जो सब के हो ग्यान एकरस इसर जीवई भेद काओ कस गुष्वामी जी ने का एकरस ग्यान हो जाए इसर जीम क्या बेद है एकरस ग्यान हो गया वास यह जीम इसर है तो मैंने शुरू किया था जीवन का कल्यान हमारे जीवन का परमुद्देश है आत्मा का कल्यान आत्मा का कल्यान है मोह का छूट जाना इसनी मात्रा में मोह चुटेगा, चित विस्राम पाएगा, शान्ति पाएगा मन इसलिए भटकता है क्योंकि मोह गरस्त है और हम लोग बड़ा अच्छा मान बैठें मोह को बड़ा प्यारा लगता है, छोड़ने में नहीं आता है लेकिन छोड़ना तो पड़ेगा एक सेट से सो सो रूपे उधार लिए और कहा कि महिने में दे देंगे एक महिने में एक ने दे दिया, दुसरा नहीं दिया वो जब ज़्यादा चालाग था और ज़्यादा चालाग ही बेवकूफ हुआ करता है छे महीने हो गए नहीं दिया सेट पकड़ पाया खंबे भी बदवा दिया का आप लाओ दो तब छोड़ेंगे वो का सेट जी रूपे नहीं है तो का अच्छा सो प्याच खालो तो हम रूपे छोड़ दे का धरो खालेंगे दो तीन खापाया, फिर परिशान हो गया सेट ने कहा अच्छा सो मिर्चे खालो तो अम रूपे छोड़ दे का रखो, वो समझा हल्का है खालेंगे वो तो एक दो खाया, तभी मोग जलने लगा कलेजा जलने लगा सेट ने कहा अच्छा सव जूते खालो रूपे छोड़ दे तो उसने सोचा इसको खाना तो है नहीं साना है पेट के बार लेट गया पीट पर जूते पढ़ने लगे जब वीश जूते पढ़े तो दिमाग ठंडा हो गए अब सोचा सव जूते में तो प्राण राम निकल जाएगे का सेट जी रूपे महाए देता छोड़ दीजे अब समझदार कौन है जो पहले दे दियाओ समझदार है प्याज खाए मिर्चे खाए जूते खाए रूपे दिये कौन समझदार है मो छोड़ना पड़ेगा अब प्याज मेरे चित जूते खाके छोड़ना चाहते हो कि पहले इस सहें सोचो इस संसार को छोड़के जाना है इसरे पहले मों छोड़ो मों छोड़ करके परिवार और समाज की सेवा करो आएंगे नहीं का पाता हो आप फिर कब लोटेंगे अमुक तारीक को लोटने की बात है लोटों को कैसे को कहीं फूट करके बारा आजाए गिर जाए बस क्या लेना देना ये मिट्टी का लोदा धन्गना रहा हूँ धन्गना ना ठेलना जैसे गेट ठेला जाता है इस मिट्टी के लोदे को डंगना रहा हूँ, कहीं गिर करके टुड़ जाए बस टुड़ जाए, आना जाना कहा है, ब्यवार में आना जाना पड़ता है, तो आउँगा कि कैसे को, आने की बात है, जा रुग जा, रुग जा, रुग जाए, अपने मन को इदना आना सकत रखन कि अवश्यक्ता है, अभी साँच टूटने को बात है, कोई फर्क न पढ़े, पुजा करने वाले हैं लोग, आज जानता हूँ, मेरी पुजा करने वाले हैं, आउड जाए तो, पुजा की बास मर आ जाएगे, जोग हमारी पुजा करने वाले थे क्या कह है, आर्ती नहीं, लोग मन है, तब आरती कर लेंगे और जिनको गाली दे निंगाया होगा गाली कर लेंगे उनका मन है उनको हान लाव है मैं किसी मा vest की आरती करो तो मेरा लाव है मेरी आरती हो तो मेरा लाव कुछ नह elder साब समय अपने मन کو दोई रखना चाहिए और ये बात सब को रखना चाहिए अगर सादू शरीर छोड़ने वाले हैं और गृस्त सदे और राने वाले हैं तो गृस्त लोग मौन न छोड़ें लेकिन गृस्त को भी जाना है सादू गृस्त दोनों के लिए नियम एक है इसलिए दोनों कुम्मों छोड़ करके जीना चाहिए और जहां जो है अपने अपने करतब कापालन करना चाहिए और इसी जीवन में कृतार्थ होने का प्रयास करना चाहिए इस महाकुम्म के आउसर पर संतों भक्तों ने मिल करके इतना बड़ा युजन किया और संतों का परिश्ट्रम तो हई है भक्तों का सायोग अद्वत है धन से, तन से, मन से तब इतना बड़ा काम हो सका और इसमें आकर के आप लोगों ने इसकी सार्थक्ता की अगर आप लोग आते ना तो ये सब बना गर की क्या होता आप लोग आने वाले इसलिए बनाया गया आप सभी को दन्यवाद देते हुए मैं अपनी बाड़ी को विराम देता हूँ खुलिये शत्गरो देव की जये